उत्तर प्रदेश की सरकार ने ऐसा कड़ा कदम उठाया है कि अब आपको समोसा खाते वक्त भी नाम पढ़ना पड़ेगा। जी हां, होटल और ढाबों पर सिर्फ खाना ही नहीं मिलेगा, बल्कि वहां काम करने वाले हर शख्स का नाम भी आपके सामने झिलमिलाता हुआ मिलेगा। अब खाने के साथ साथ यह भी जान लीजिए कि किसने खाना बनाया है, किसने परोसा है और कौन मालिक है होटल का। कहीं ऐसा ना हो कि समोसे की चटनी के साथ आपको अपने भाई सामने ढाबे वाले का नाम भी याद रखना पड़े, तो एक टेंशन की बात है। योगी सरकार ने थूक और पेशाब मिलाने वाली घटनाओं पर सख्त रुख अपनाया है, तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना हर दुकान पर सीसीटीवी कैमरा लगवा दिया जाए। मतलब अब चाय पीने जाएंगे तो हो सकता है आपको चाय के साथ साथ आपकी हर हरकत रिकॉर्ड हो रही हो। सोचिए, एक कप चाय का मजा लेना है और साथ में कैमरे की नजरों में आकर सेलिब्रिटी की तरह फील भी करना है। और अगर किसी ने नाम डिस्प्ले नहीं किया तो समझ लीजिए सरकार ने उसे नाम छुपाने का जुर्माना लगा दिया होगा। साफ सफाई का मामला भी सरकार ने हाथ में ले लिया है। अब चाहे ढाबे वाले का काम हो या पकौड़े बनाने वाले का काम हो, हर किसी को मास्क और ग्लव्स पहनना होगा। आप सोच रहे होंगे कि अब खाना पकाने वाले लोग मास्क पहनकर खाना बनाएंगे और आप उसे चेहरे से नहीं पहचान पाएंगे, लेकिन चिंता मत करिए, उसका नाम तो सामने झूलता ही दिखेगा। मतलब अब खाने के साथ नाम याद करना भी एक टैलेंट हो गया है। खबरों की माने तो सरकार ने इतना सख्त कदम उठाया है कि आप जब होटल में बैठकर रोटी खा रहे होंगे तो आपका सीसीटीवी फुटेज सीधा सरकारी दफ्तर में पहुंच सकता है। और हां, अगर आपने खाने में कुछ गड़बड़ी की शिकायत की तो सरकार ये चेक करेगी कि ढाबे वाले ने आपको कैसा घूरा था। सरकार की इस नई पहल के पीछे का मकसद तो अच्छा है, लेकिन इसे लागू करते समय शायद ये भूल गए हैं कि आम आदमी खाने के साथ साथ सुरक्षा, नाम और कैमरे की नजरों का भारी भरकम बोझ कैसे उठाएगा। अगली बार आप होटल या ढाबे जाएं तो बस ध्यान रखें, आपकी हर बाइट रिकॉर्ड हो रही है और जिस इंसान ने आपके लिए खाना बनाया है उसका नाम भी आपको याद रखना होगा, क्योंकि अब नाम भी उतना ही जरूरी है जितना खाना। लेकिन एक सवाल है योगी सरकार से, क्योंकि जिस तरीके से नाम रटवा रहे हैं खाने वाले का, होटल वाले का, ढाबे वाले का, यहां उत्तर प्रदेश में इस समय कोई भी गोलीकांड करके चला जा रहा है, कभी किसी का एनकाउंटर कर दिया जा रहा है, मतलब कोई रास्ते में चला जा रहा है उसको पीट कर निकल जा रहा है, छेड़खानी बलात्कार लगातार चल रहे हैं। तो मुझे लगता था पहले इस पर फोकस कर लेते तो इस पर फोकस करते तो ज्यादा बेहतर था। फिलहाल आप लोगों के हिसाब से क्या लगता है कमेंट में जरूर बताएं।